जैसे कि गुलाब जामुन रख सकते हो।
अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। सो गाइज़, हम लोग यहाँ पर आए थे जी Salmyia शॉपिंग के लिए bolewood mall. तो now days जो है kuwait में बहुत ही अच्छी सेल चल रही हैं। हम लोग यहाँ पर आए थे ये एक शॉप, तो यहाँ पर जितने भी ब्रांडेड ड्रेसेस और शूज़ थे सब बहुत ही अच्छी ऑफ में मिल रहे थे, जिसपे एडिडास, पूमा वगैरह सारे ब्रांड्स थे और यहाँ पर इतना कोई रश था। तो बस मैं वही सोच रही थी कि लोग आजकल बहुत ज़्यादा ब्रांड कॉन्शियस होते जा रहे हैं। तो मुझे तो कुछ इतना ख़ास लगता ही नहीं इनके कपड़ों में, आम से ही कपड़े लगते हैं, लेकिन बस जी वो कहते हैं ना कि लोग एडमायर बहुत करते हैं इन चीज़ों को। तो खैर मैं तो बिल्कुल भी जो है ब्रांड कॉन्शियस नहीं हूँ, ना ही मेरी पूरी फैमिली में कोई है, लेकिन खैर अच्छी ऑफ थी, इनके शूज़ भी कंफर्टेबल थे, तो इसलिए हम लोगों ने फिर बाय कर लिए थे। मुस्तफ़ा ने और हस्बैंड ने जो है ना जूते लिए थे। अच्छा यहाँ पर देखिए जी बड़ी अच्छी ही ऑफ लगी हुई थी। मज़े की बात यह थी कि इतनी अच्छी डिस्काउंट के साथ साथ जो है ना एक और ऑफर भी थी, लाइक आप वन पेयर शूज़ या कोई भी यहाँ से चीज़ बाय करते हो उसके साथ एक अनदर फ्री थी। तो बिल्कुल आप कह लें कि जो है ना फ्री वाला सीन था। और मज़े की बात ये थी कि मुझे पहले बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था, ये हम लोगों ने जब शूज़ लिए काउंटर पे गए तब हम लोगों को पता चला। और वो कहते हैं ना कभी कभी ऐसे जो है जैकपॉट आपके लग जाते हैं और मज़ा भी फिर बड़ा आता है ऐसी डिस्काउंट में जो है ना शॉपिंग करने का। खैर पहले पता होता तो शायद कुछ और भी हम लोग बाय कर लेते, लेकिन हम लोग काफ़ी लेट गए थे और काम काफ़ी ज़्यादा थे। मैंने आप लोगों को शायद अभी बताया नहीं है कि हम लोग शॉपिंग क्यों कर रहे थे। तो हस्बैंड जो थे वो पाकिस्तान जा रहे थे, तो काफ़ी टाइम से उनका प्लान बन रहा था, तो बस तो बस फाइनली जो है उनका प्लान जो है वो हो गया था। तो इंशाल्लाह वो इन टू डेज़ में जो है पाकिस्तान चले जाएंगे। और बस ये दो दिन आप कह लें कि मेरे बहुत ही बिजी से गुजरने वाले हैं। और ये मेरे व्लॉग में जो है मैं कोशिश करूँगी कि मैं दोनों दिनों के ही क्लिप्स डाल दूँ, because के मैंने ज़्यादा कुछ भी कैप्चर नहीं किया, थोड़े थोड़े से जो है ना मैंने क्लिप्स लिए हैं। तो यहाँ पर जी हम लोग आए थे शाही किला, तो हस्बैंड कह रहे थे कि जाने से पहले बच्चों को जो है ना एक ट्रीट दे देते हैं, बच्चों को ये खाना बहुत ही पसंद है। बिल्कुल आप कह लें कि जो पाकिस्तान का ऑथेंटिक फ्लेवर है ना वो आपको इस रेस्टोरेंट से मिलेगा। तो खैर हम लोगों ने इनका जो इनका सिग्नेचर नान चने और जो इनकी निहारी है वही ट्राई की थी। साथ में इनके जो कीमे वाले नान है ना वो बहुत ही मज़े के होते हैं। इस वापसी में जो है मैंने चाय ले ली थी। Then इसके बाद मैं आप लोगों से जो है नेक्स्ट डे के जो क्लिप्स है वो शेयर करूँगी।
तो, तो गाइस आज मैं आप लोगों के साथ जो है ना बड़ा सही एक क्विक मेन्यू शेयर करने वाली हूँ। तो हस्बैंड की जो है कल फ़्लाइट है, तो बस एकदम से जो है ना आ, मेरे माइंड में है कि चले हस्बैंड का जो है ना फेवरेट खाना बनाते हैं। अदरवाइज़ मैंने जो है ना पहले से थोड़ी बहुत प्रिपरेशन की होती है, अभी कुछ भी नहीं किया। यहाँ पर ये देखें सब चीज़ें जो है ना मैंने जो है काट के रख दी हैं। shami kabab यहाँ पर बनने वाले हैं और ये देखें दही भल्ले बनने वाले हैं। तो आज मैं बनाऊँगी qeema ka pulao और साथ में बनाएंगे जी shami kabab, साथ में बनाएंगे दही भल्ले। तो let's see के जो है कहाँ तक मैं जाती हूँ तो इंशाल्लाह मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, जैसा भी बनेगा जो भी बनेगा। तो चलिए जी इसको कंप्लीट करते हैं, then मैं आपसे मिलती हूँ।
अच्छा, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेंथी हो रही थी और मैं सोच रही थी कि मैं जो है इसको जो है टू व्लॉग्स में कन्वर्ट कर दूँ। फिर मैंने सोचा कि चलिए जी थोड़ा थोड़ा करके जो है ना आपसे एक ही व्लॉग में सब कुछ शेयर कर देते हैं। तो आप कह सकते हैं कि ये जो व्लॉग है ना मेरा तीन दिन का व्लॉग है। तो यहाँ पर जी मैं जो है दही भल्ले बना रही थी। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं भल्ले बहुत ही फूले फूले से सॉफ्ट से बने हैं। इसकी रेसिपी मैंने काफ़ी दफ़ा चैनल पर अपने शेयर किया, आप लोग देख सकते हैं। तो बस इनको जी निकालेंगे, then हम लोग दही में सिंपली नमक, मिर्च और ज़ीरा डालकर मैं जो है इसके अंदर डाल दूँगी। और आलू जो है वो मैंने बॉयल किए थे तो वो हम इसके अंदर डालेंगे। Then हम लोग जो है इसके बाद शामी कबाब जो है वो रेडी कर लेंगे। अच्छा, तो यूजुअली जब मैं शामी कबाब बनाती हूँ ना तो एक दिन जो है मैं बना कर रखती हूँ, सेकंड डे जो है ना मैं फिर उसको शेप देती हूँ। तो बस आपके लिए आज मैं जल्दी जल्दी से जो है ना एक टाइम पे ही सारे काम कर रही थी। तो यहाँ पर शामी कबाब के लिए जो है मैंने प्याज, लहसुन, अदरक और जो साबुत गरम मसाले होते हैं, दालचीनी, मोटी इलायची, ज़ीरा, लौंग भी आप देख सकते हैं वो डाल दिए हैं। और अभी हम लोग जो है चिकन और जो है चने की दाल जो है मैंने जो है एटलीस्ट टू आवर्स जो है ना पहले भिगो के रखी हुई थी। अच्छा, जब से मैंने ये जो टिप फॉलो की है ना शुरू करना, तो मेरे शामी कबाब बहुत अच्छे बनते हैं। तो यहाँ पर जी नमक, मिर्च, हल्दी डालेंगे, बाकी जो है दाल और चिकन डालेंगे। और जो पानी है आप लोग मेक श्योर करेंगे मेजर करके डालें। अच्छा, तो जब से मैंने ये दोनों टिप्स को फॉलो करना स्टार्ट किया ना तब से मेरे शामी कबाब बिल्कुल परफेक्ट बनते हैं। एक तो जो है चने की दाल जो है ना टू थ्री आवर्स जो है ना उसको भिगो दे पानी के अंदर, एंड सेकेंडली जो है ना आप लोग एग्जैक्ट मेजर करके ना पानी डालें तो बिल्कुल भी जो है ना आपके शामी नरम नहीं होंगे। अच्छा, यहाँ पर जी दूसरी तरफ जो है कीमे के पुलाव जैसे कि मैंने बताया कि बना रही हूँ वो रेडी कर रही हूँ। तो पहले मैं प्याज को ब्राउन करूँगी, यहाँ पर साथ ही हम लोग डाल देंगे जी सारे साबुत गरम मसाले। इसमें जो है बादियन का फूल, इलायची, मोटी इलायची आपको नज़र आ रही होगी, और ग्रीन जो कैरेट है वो भी मैंने डाली थी, सिनेमन स्टिक डाली थी। तो इसको अच्छा सा फ्राई करेंगे, then हम लोग जो है इसके अंदर डाल देंगे लहसुन अदरक डालेंगे, अच्छा सा भूनेंगे। Then साथ में जी टमाटर और हरी मिर्ची भी मैंने डाल दी थी। तो बस जी इनको अच्छा सा जो है सोटे करने के बाद हम लोग कीमा डालेंगे। कीमा जैसे कि मैंने आपको बताया कि बड़ी अर्जेंटली ये जो है मैंने मेन्यू जो है अरेंज किया था, तो कीमा अभी अच्छे से डीफ्रोस्ट नहीं हुआ हुआ था, लेकिन यार थोड़ा सा हम पानी डालेंगे तो साथ साथ में जो है ये डीफ्रोस्ट भी होता जाएगा और साथ साथ जो उसकी भुनाई है वो भी चलती जाएगी। अच्छा, जो है इसको भूनने के बाद फिर मैंने इसके अंदर थोड़ा सा जी दही भी डाला था और फिर इसके अंदर हम लोग जो है कोरिएंडर पाउडर ऐड करेंगे। कीमे की कोई भी रेसिपी होती है ना उसमें कोरिएंडर पाउडर बहुत अच्छा लगता है। तो बस जी यहाँ पे भुनाई हो गई है इसकी और अब हम इसमें डाल देंगे पानी अपने चावलों के लिहाज से। दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि जो शामी कबाब वाला मिक्सचर है वो भी रेडी हो गया है। तो बस उसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, then फिर मैं उसको चॉपर में जो है ना चॉप कर लूँगी। तो अच्छा, तो जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि मुझे अगर कुछ दावत टाइप खाना बनाना हो ना तो मैं एक दिन पहले थोड़ी सी जो है ना ज़रूर इसकी जो है प्री प्रेप कर लेती हूँ। लेकिन आज बस जल्दी जल्दी में मैं काम कर रही थी तो बस आप कह लें कि कुछ चीज़ें जो है ना मेरी इधर से उधर भी हो रही थी, लेकिन खैर अल्हम्दुलिल्लाह से मैनेज हो गया था। तो बेसिकली क्या है कि किचन तो मेरा बहुत बड़ा है, लेकिन मेरे किचन में ना शेल्फ़ और कबर्ड्स बहुत हो रही हैं, तो इसलिए चीज़ों को अरेंज करना ना मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है।
तो यहाँ पर देखिए जी मैंने जो है ना ये पुलाव जो है मुझे वो बर्तन पहले वाला छोटा लग रहा था, फिर मैंने इसको बड़े बर्तन में कन्वर्ट किया। Because कि मैं ना मेक श्योर करती हूँ जब दोनों चीज़ों में से मैं कोई भी बना रही हूँ लाइक ये पुलाव या बिरयानी, तो जो है ना कोशिश करती हूँ कि चावल जो है ना वो दिखने में बहुत खूबसूरत लगे, एक एक दाना जो है ना वो खिला सा हो। तो खैर यहाँ पर जी मैंने पुलाव को भी दम लगा दिया, दूसरी तरफ जो शामी कबाब का मिक्सचर है वो भी रेडी हो रहा है। तो जो है मैंने इसके अंदर आप लोगों ने देखा कि एक जो है मीडियम साइज़ का ऑनियन और एक मैंने ग्रीन मिर्च ऐड की थी। अच्छा हम लोगों ने प्याज तो स्टार्टिंग में भी डाला था, लेकिन बाद में इस पॉइंट में जो है ना लगी चीज़ें डालने का मकसद सिर्फ ये होता है कि शामी कबाब का जो फ्लेवर है वो इन्हांस हो सके। अच्छा मैंने जो है बंच ऑफ जो है कोरिएंडर धनिया जो था वो मैंने काट के डाल दिया था इसके अंदर, थोड़ा थोड़ा सा मैं दही भल्लों के अंदर भी डालती जा रही थी। अच्छा यहाँ पर जो है साथ ही मैं इसके अंदर जो है गरम मसाला भी डालूंगी और साथ में जो है ज़ीरा पाउडर जो है ना हाफ टी स्पून के अराउंड वो भी डालूंगी, ये भी बहुत ही मज़े का लगता है। तो बस जी इसको अच्छा सा मिक्स करते हैं और बिल्कुल भी टाइम नहीं था कि इनको बनाकर मैं जो है फ्रिज पर रखूं, बस आपके लेंगे ऑन the spot ये सारे काम हो रहे थे। बल्कि कि अभी भी ना हस्बैंड की कॉल आई थी कि मार्केट जाना है, और यही होता है कि जब भी पाकिस्तान जाना होता है ना तो एंड मोमेंट तक जो है ना वो छोटे छोटे से काम जो है ना वो हो रहे होते हैं, और इनका तो वैसे भी बहुत ही सडन प्लान बना था। खैर यहाँ पर जी शामी कबाब को मैंने शेप दे दी थी और बिल्कुल भी मैंने फ्रिज में नहीं रखा था, बहुत ही अच्छे से कबाब बने थे, बिल्कुल भी मैसी नहीं थे। तो बस इनको जल्दी जल्दी से मैंने शेप दी और अंडा लगाकर जो है ना हम इसको शैलो फ्राई करेंगे और ये मज़ेदार से हमारे शामी कबाब बन के रेडी होते हैं। तब तक जो है मैं आपको अपने पुलाव की जो है लुक वो भी दिखा देती हूँ। And guys look at this pulao बहुत मज़े का था। अच्छा अगर आप कीमे का पुलाव बना रहे हैं ना तो मेक श्योर करें कि कीमा जो है ना ज़्यादा सा हो, फिर ही जो है ना लाइक आपको कीमे के पुलाव का जो मज़ा है ना वो आता है। तो खैर बस जी यहाँ पर मैं शामी कबाब को भी टर्न कर रही थी और चलिए जी बस अब इसको प्लेटिंग करते हैं और अपने खाने को रखते हैं डाइनिंग टेबल पे एंड then enjoy करेंगे हम लोग जी अपना आज का ये फैमिली डिनर। अच्छा कभी कभी जब मैं वॉइस ओवर अपना सुनती हूँ ना तो लिटरली मुझे ना बहुत ही हंसी आ रही होती है और मुझे कभी कभी तो यूँ लगता है कि जैसे कि मैं नींद में जो है ना वॉइस ओवर कर रही हूँ। अच्छा कुछ दिन पहले ही मैंने ना एक व्लॉगर्स हैं तो उनका व्लॉग देख रही थी, तो वो भी यही सेम कंप्लेन कर रही थी कि लाइक जब हमारा नैपिंग का या रेस्ट का टाइम होता है ना तो मोस्टली ये क्या होता है कि हम उसी टाइम पे ना वॉइस ओवर करते हैं, क्योंकि as a mother as a housewife हम सब पे जो है बहुत ड्यूटीज़ होती हैं और हमारी प्रायोरिटी ये होती है कि हम अपने पहले वो काम कर लें, then हम लोग जो है ना सेकंड जो है प्रायोरिटी अपनी वॉइस ओवर को देते हैं। तो यही मसला होता है कि जब लाइक आप कह लें कि आधे नींद में और आधे होश में होते हैं तभी जो है ना वॉइस ओवर कर रही होती हूँ मैं भी। तो चलिए होपफुली कि आप जो है बोर ना हुए हों मेरी बातों से। खैर एनीवेज़ खाना खाने के बाद हम लोग निकल आए थे बाहर। सबसे पहले तो बच्चों ने तो अपने लिए आइसक्रीम ले ली थी और बच्चों का जो है ना बाहर निकलने में जस्ट यही फैंटेसी होती है मेरे बच्चों की कि हम लोग जो है ना आइसक्रीम खाएंगे। तो बस यहाँ पर उन्होंने आइसक्रीम ले ली थी। उसके बाद हम लोग यहाँ पर ना सेंटर पॉइंट आए थे, तो हस्बैंड ने ना कुछ एक तो शर्ट जो थी वो चेंज करानी थी, तो उसके बाद हम लोगों ने ग्रोसरी स्टोर भी जाना था। तो छोटे छोटे से काम थे कि जो कि मैंने करने थे। अच्छा यहाँ पर सेल लगी हुई है, काफ़ी अच्छी सेल लगी हुई है, तो इस बार जो ना मेरा काफ़ी ज़्यादा हुआ है, बच्चों की बर्थडे की वजह से भी मुझे आना हुआ, then husband की शॉपिंग के लिए भी मैं आई थी। तो आज जस्ट मैं जो है चेंज करने के लिए आई थी, तो मैंने सोचा कि चलिए थोड़ी सी जो है ना वीडियो बना लेती हूँ। मोस्टली क्या होता है कि मैं वीडियो तो बना लेती हूँ लेकिन मैं शेयर नहीं करती। तो मैंने कहा चलें आज थोड़ा सा जो है ना आपको यहाँ का खूबसूरत सा जो है होम डिकोर सेक्शन वो दिखाती हूँ, जो कि मेरा बहुत ही फेवरेट है और जब भी मैं कभी आती हूँ तो मैं इसी जगह की जो है ना वीडियो बनाती हूँ। अच्छा, तो पहले जो ये एरिया था ना इस पर डिफरेंट डिफरेंट किस्म की चीज़ें पड़ी होती थी, लेकिन अब इन्होंने पूरा यहाँ पर ना कैंडल्स और क्रॉकरी जो थी ना वो उसके साथ फिल कर दी। अच्छा, यहाँ पर मैं देख रही थी कि कैंडल्स की इतनी कोई वैरायटी आ गई है, इतने कलर्स में और इतने एसेंस में कि लाइक जो आप सोचो ना यहाँ पर आपको कैंडल की वैरायटी मिल जाती है। तो यहाँ पर ये देखिए मैं क्रॉकरी आपको दिखा रही थी, कितने ही खूबसूरत जो है ना डेजर्ट ट्रे है। लाइक आप इसके ऊपर कोई भी, जैसे कि इनकी अरबिक स्वीट्स होती हैं, जैसे कि आप पाकिस्तानी स्वीट की बात कर लें गुलाब जामुन, तो लाइक एक सिंगल सिंगल सर्विंग की जो है ना ये प्लेट थी, ये बहुत मुझे अच्छी लग रही थी। अच्छा, जब ऐसे बर्तन देखते हो ना तो फिर दिल चाहता है आपका किचन भरा हो और लाइक आप ऐसे लाइक शॉपिंग तो बंदा करने को कर ले क्योंकि सेल में अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं, लेकिन इनको रखना और वो सब चीज़ें जो है ना बहुत एक मुझे लगता है कि हेक्टिक चीज़ है। और फिर अकेले जब आप सारे काम देख रहे हो घर बार, तो फिर मुझे लगता है कि चीज़ें जो है ना इनको मैनेज करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो खैर बस यहाँ पर जी मैं देख रही थी ये क्रॉकरी, खूबसूरत क्रॉकरी। उतनी देर में हस्बैंड ने शर्ट चेंज करके जो है अपने लिए दूसरी ले ली थी। खैर यहाँ पर ना मुस्तफ़ा को तो ये येलो कलर का पोकीमोन वाला कप है ना ये पसंद आ गया था और ये जस्ट एक ही पीस था और ये अंदर से ना थोड़ा सा ब्रोकन था, तो बस फिर हम लोगों ने नहीं लिया था। अदरवाइज़ जो ये ब्लू कलर के थे ना ये तो काफ़ी ज़्यादा पड़े हुए थे। तो बस यहाँ पर ना मैं देख रही थी कि मुझे कोई येलो कलर में जो है ना पोकीमोन का जो है कप मिल जाए, तो यहाँ पर कोई नहीं था, लेकिन यहाँ पर बहुत ही वैरायटी है स्पेशल। तो बस यहाँ पर जी हम लोगों ने थोड़ी सी ज्वेलरी वगैरह देखी। अभी तो हर बच्चों ने काफ़ी ज्वेलरी बाय की है, लेकिन फिर भी जब आते हैं ना तो ज़रूर देखते हैं। तो यहाँ पर ना इयरिंग्स बहुत ज़्यादा थे और मुझे लगता है बच्चे स्कार्फ जो पहनते हैं, जो भी स्कार्फ पहनता है उसके लिए फिर इयरिंग जो है ना बाय करना इतना वो फिर यूज़फुल नहीं रहता। अदरवाइज़ यहाँ पर इयरिंग्स की बहुत प्यारी कलेक्शन आई हुई थी। अच्छा गाइस, ये है वो दिन जिस दिन हस्बैंड ने जाना था पाकिस्तान, और ये वही शूज़ हैं जो कि उस दिन हस्बैंड ने और मुस्तफ़ा ने बाय किए थे। तो उस दिन के बाद ना आप कह लें कि दो दिन मेरे इतने कोई बिज़ी गुजरे थे कि मैंने इनको घर आकर जो है ना खोला भी नहीं। तो खैर अभी हस्बैंड ने जाना था तो मैं जो है ना उनके कपड़े वगैरह आयरन कर रही थी। तो यहाँ पर ना मैं आप लोगों को शूज़ दिखा रही थी। अच्छा, हस्बैंड का ना कोई इतना प्लान नहीं था, वो फिफ्टी फिफ्टी थे। मैंने जैसे कि आपको बताया ना कि हम लोग जो है ना एक दो दफ़ा शॉप से निकल आए, लेकिन ना मुस्तफ़ा को जो है ना ये शूज़ पसंद आ गए थे, तो फिर उसकी वजह से ना हस्बैंड ने भी बाय ये शूज़ कर लिए थे। खैर एनीवेज अच्छी शॉपिंग हो गई थी। और यहाँ पर जो है ना मैं आपसे बस थोड़ी सी लगेज की जो क्लिप्स है वो शेयर कर रही हूँ। अच्छा, लाइक जब हस्बैंड गए थे ना, मैंने उस टाइम कोई भी जो है ना वीडियो नहीं बनाई थी because के मुस्तफ़ा थोड़ा सा इमोशनल हो रहा था। और मैंने जैसे भी पहले भी बताया आपको कि लाइक कभी भी थोड़ा सा ऐसा सिचुएशन होती है ना, लाइक बच्चे बीमार हो जाएँ या थोड़ी सी मैं बिज़ी हूँ, तो मेरे से जो है ना वीडियो नहीं बन पाती। तो फिर मुझे बाद में अफसोस हो रहा था कि मैं थोड़ा सा जो है क्लिप रिकॉर्ड कर लेती। इवन के जो है भाई लोग छोड़ने गए थे हस्बैंड को और उन्होंने भी कोई जो है क्लिप नहीं लिया। तो खैर एनीवेज यहाँ पर जी जो है स्नैक्स वगैरह जो हम लोगों ने लिए थे बच्चों के लिए, तो वो हम लोग जो है यहाँ पर पैक कर रहे थे।
सो गाइस, ये था आज का व्लॉग। होपफुली कि आपने आज का व्लॉग एंजॉय किया होगा। बहुत जल्द मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए जी अल्लाह हाफिज़।